Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday stocks के बारे में। लेकिन उससे पहले traders हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए traders मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक था लाओ पाला, जिसके अंदर आज हम लोग को एक शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है। Then after ये रीटेस्टिंग भी किया है और अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था सन फार्मा। मॉर्निंग सेशन में ही यहाँ पर हम लोग को एक ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला है और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को सेलिंग साइड में अचीव किया है। इसके अलावा traders डिवीज लैब का भी चार्ट एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। हम लोग देख सकते हैं कि आज ये ओपन हुआ था लगभग 3616 के अराउंड में। इसके अंदर भी traders आज हम लोग को शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला है और लगभग पैंतीस के आसपास का लो इसके अंदर बनते हुए नजर आया है। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था एचसीएल टेक। एचसीएल टेक के अंदर भी traders मॉर्निंग सेशन में ही हम लोग को एक अच्छा ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला है और ये फिर जाकर के अपने फर्स्ट टारगेट को सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था टीवीएस मोटर्स। इसके अंदर traders हम लोग को थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग देखने का मौका मिला था, फिर यहाँ पर ये अपने लेवल्स को रीटेस्टिंग किया। Then after हम लोग देख सकते हैं कि हमारे दोनों टारगेट्स को सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। तो टीवीएस मोटर्स भी आज हमारे लिए एक प्रॉफिटेबल intraday ट्रेड साबित हुआ है। इसके अलावा traders मैंने आप लोगों के साथ एचडीएफसी बैंक का भी चार्ट एनालिसिस शेयर किया था, जिसके अंदर हम लोगों ने सेलिंग साइड में ट्रेड को प्लान किया हुआ था, लेकिन आज इसके अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है। तो अगर आप में से किसी ने भी ब्रेकआउट के बाद अपने ट्रेड को यहाँ पर इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हालांकि traders एचडीएफसी बैंक को मैं as a successful intraday trade की तरह काउंट नहीं कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था। इसके अलावा traders हम लोग को किसी भी अदर intraday स्टॉक के अंदर ट्रेड लेने का मौका नहीं मिला है, जैसे कि Vijaya diagnostics, power grid, Jabal food और सिप्ला। तो ओवरऑल traders अगर हम लोग बात करें तो पांच intraday स्टॉक के अंदर हम लोग को अपने एंट्री प्लान करने का मौका मिला है और पांचों के अंदर हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। तो I hope आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में traders अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके साथ साथ आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताइएगा कि आज आप लोगों ने कौन कौन से intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था। पर्सनली अगर बात करें तो आज पहला दिन था जहां पर मैंने कोई भी ट्रेड आज नहीं इनिशिएट किया है, क्योंकि कल के ही वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आज हम लोग थोड़ा सा कॉशियसली ट्रेड करेंगे। निफ्टी फिफ्टी के अंदर ऑलरेडी हम लोग को एक स्ट्रॉन्ग फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ चुका है, तो यहाँ से हम लोग को हल्का सा रिट्रेसमेंट देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन कल के मार्केट को देखते हुए हम लोगों ने मैक्सिमम intraday stocks के अंदर सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था और आज भी आप लोग देख सकते हैं कि जितने भी स्टॉक के अंदर हम लोग को एंट्री लेने का मौका मिला है सबके अंदर फर्स्ट फिफ्टीन मिनट में ही हमारे सारे टारगेट्स अचीव होते हुए नजर आए हैं। तो पर्सनली मैं थोड़ा सा वेट कर रहा था, मार्केट को सेटल होने का टाइम देना चाहता था, जिस कारण से मैं यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं ले पाया। हालांकि यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि लाओ पाला के अंदर हम लोग को एक ब्रेकआउट जरूर देखने के लिए मिला था, प्रॉपर यहाँ पर हम लोग एंट्री भी प्लान कर सकते थे। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को कल की ही वीडियो में बताया था कि अगर हम लोग एक दिन ट्रेड नहीं करते हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो दस बजे के पहले ही मैंने डिसाइड कर लिया था कि आज सिर्फ मुझे मार्केट को वॉच करना है और कोई भी ट्रेड को इनिशिएट नहीं करना है। तो चलिए traders अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने।
अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन STOCKS के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन उससे पहले traders मैं एक डिस्क्लेमर आप लोगों को अभी ही देना चाहूंगा कि अभी भी मार्केट के अंदर थोड़ा सा वोलेटिलिटी है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी हम लोग को सॉर्ट ऑफ कप और हैंडल टाइप ऑफ पैटर्न यहाँ पर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने आज के हाई को ब्रेक करता है तो एक अपसाइड का मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। हालांकि आज का मोमेंटम देखते हुए ऐसा जरूर लग रहा है कि कल हम लोग को यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिलेगा। तो इन केस अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होता है और एक बाई साइड का मोमेंटम कंटिन्यू रखता है तो फिर हम लोग को मैक्सिमम intraday स्टॉक के अंदर एक अच्छा ट्रेड देखने के लिए मिल पाएगा। लेकिन अगर बहुत ही बड़ा गैप अप ओपनिंग होता है, वहां से कंटिन्यूअस सेलिंग साइड में मूवमेंटम देता है, तो फिर हो सकता है कि कल भी हम लोग को कोई भी ट्रेड करने का मौका नहीं मिलेगा। ऑलरेडी इस वीक में हम लोगों ने बहुत ही बेहतरीन intraday ट्रेड्स को कैप्चर कर लिया है और कल वीक का लास्ट डे भी है, तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि कल भी आप लोग थोड़ा सा कॉशियसली अपने ट्रेड्स को प्लान कीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग अपने एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। तो कल के लिए traders मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक रहेगा रेडिंगटन। रेडिंगटन के अंदर traders आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। कल के intraday फॉल के कारण यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा फॉल भी आया था, लेकिन अब ये फिर से खुद को अपने इसी ट्रायंगल पैटर्न में कंसोलिडेट किया है आज पूरे दिन। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग को रेडिंगटन के अंदर कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। लेकिन traders एक और बात आप लोग ध्यान में रख सकते हैं कि अगर कल ये फिर से नीचे में आकर के अपने इस क्रूशियल सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर 175 के नीचे में हम लोग को इसके अंदर सेलिंग अपॉर्चुनिटी भी देखने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा ओएनजीसी। ओएनजीसी के अंदर traders आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। इसके साथ साथ ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है। यहीं पर हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार सपोर्ट लेते हुए भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है नीचे की साइड में तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को ओएनजीसी के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा रेलिगेयर। इसके अंदर traders आप लोग देख सकते हैं कि हमारी जो एनालिसिस है वो वन आवर के टाइम फ्रेम पर है और वन आवर के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि खूबसूरत सा ट्रायंगल पैटर्न के साथ साथ हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का भी फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी क्रूशियल जोन को ब्रेक करता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि लगभग पिछले एक से डेढ़ महीने से ये आकर के सपोर्ट लेते हुए नजर आ रहा है, तो उस केस में यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा खासा intraday फॉल कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा आईपीएल। आईपीएल के अंदर traders हम लोग देख सकते हैं कि खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है वो अपने इस जोन पर जाकर के बार बार रेजिस्टेंस फेस करते हुए दिख रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि लगातार ये यहाँ पर ब्रेकआउट देने का ट्राई कर रहा है, लेकिन अभी तक सक्सेसफुल ब्रेकआउट देखने का मौका नहीं मिला है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग आईपीएल के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा लॉरस लैब्स। लॉरस लैब्स के अंदर traders हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार यहाँ पर हम लोग को inverse head and shoulder pattern का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये स्टॉक अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग लॉरस लैब्स के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा जेनसार टेक। ये जो स्टॉक है traders ये अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में आकर के ट्रेड कर रहा है। कल इसी जोन से हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद में आज यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि कंप्लीट रिवर्सल हम लोग को देखने के लिए मिला है। इसका मतलब है कि अभी भी इस स्टॉक के अंदर बुलिशनेस बाकी है। तो इसीलिए कल अगर यहाँ पर हम लोग को इस जोन का ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो फिर इस स्टॉक के अंदर एक नया ऑल टाइम हाई भी बनते हुए नजर आ सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एयू बैंक। एयू बैंक के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि खूबसूरत सा हम लोग को रेक्टेंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। आज बैंकिंग सेक्टर में हम लोग को एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम भी देखने के लिए मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये सेम मोमेंटम कंटिन्यू रखता है और ऊपर में आकर के अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा टाटा केमिकल्स। टाटा केमिकल्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। आज स्टॉक पूरे दिन अपने आप को इसी पैटर्न के बीचों बीच कंसोलिडेट किया है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। और कल के लिए ट्रेडर्स सेलिंग साइड में मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एचसीएल टेक। एचसीएल टेक के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही शानदार यहाँ पर इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। इसके साथ साथ ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। आज हम लोग देख सकते हैं कि यहीं पर ये स्टॉक ओपन हुआ था, फर्स्ट थर्टी मिनट में एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम भी देखने के लिए मिला था, लेकिन डे एंड तक ये अपने इस मोमेंटम को पूरी तरह से कैंसिल आउट कर चुका है और अभी भी हम लोग कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये डाउन ट्रेंड में मूव कर रहा है। तो इसीलिए अगर कल ये नीचे में आकर के अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग को एचसीएल टेक के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा बीडीएल। बीडीएल के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक खूबसूरत सा हम लोग को यहाँ पर बुलिश पेनेंट पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक बहुत ही अच्छी तरह से खुद को इस पैटर्न के बीचों बीच कंसोलिडेट कर रहा है। आज बीडीएल के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि एक तरफा रैली हम लोग को देखने के लिए मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग बीडीएल के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए डेली इतने बेहतरीन intraday stocks को खोजने में। तो चलिए अब हम लोग अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा बजाज फिनसर्व। बजाज फिनसर्व के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। स्टॉक बार बार आकर के अपने इस जोन के अराउंड में सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर बजाज फिनसर्व अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स एक और बात आप लोग ध्यान रख सकते हैं बजाज फिनसर्व के अंदर में कि अगर कल ये फिर से अपने इसी जोन पर सपोर्ट लेकर के एक अपसाइड का मोमेंटम दिखलाता है और ऊपर में आकर के अपने इस क्रूशियल रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग को बाइंग साइड में भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि सोलह सौ अस्सी का जो लेवल है वो अभी बजाज फिनसर्व के लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस का रोल प्ले कर रहा है। तो इसीलिए आप लोग इस बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा। और पर्सनली ट्रेडर्स कल के लिए मैं दो और intraday stocks को अपने रडार पर रखने वाला हूं, जो कि है रिलायंस और हीरो मोटो। हीरो मोटो के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। यहाँ पर हम लोग को एक कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। इसी तरह से traders हम लोग रिलायंस के अंदर भी देख सकते हैं कि एक शानदार हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए हम लोग को नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो फिर डेफिनेटली पूरे मार्केट के साथ साथ रिलायंस के अंदर भी हम लोग को एक बुलिशनेस नजर आ सकता है। तो यहाँ पर traders मैं आप लोगों के साथ रिलायंस और हीरो मोटो का intraday लेवल्स नहीं शेयर कर रहा हूँ। आप लोग खुद से इन दोनों स्टॉक को एनालाइज कीजिए और फिर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कहाँ तक का टारगेट हम लोग इसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए। मैं जरूर देखना चाहूंगा कि आप लोगों की एनालिसिस अभी कहाँ तक पहुंच चुकी है। तो कल के लिए traders आप लोग इन सारे STOCKS को अपने रडार पर रख सकते हैं और प्लीज आप लोग कल थोड़ा सा कॉशियसली अपने ट्रेड्स को प्लान कीजिएगा, क्योंकि मार्केट के अंदर अभी थोड़ा ज्यादा वोलेटिलिटी हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। मैंने अपने लेवल से आप लोग देख सकते हैं कि जितने भी स्टॉक के अंदर अभी हम लोग को स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने के लिए मिल रहा है, जिसके अंदर थोड़ा सा भी बुलिशनेस साइन है, उन सभी के अंदर हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ है। और जहां पर भी हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ है, जैसे कि रेलिगेयर हो गया, एससीएल टेक हो गया, ये दोनों स्टॉक अभी हल्का सा वीक नजर आ रहे हैं। तो एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ कर दिया है। कल आप लोग थोड़े से ध्यान से अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा, प्रॉपर ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट हो जाने दीजिएगा, उसके बाद ही अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। और मॉर्निंग पांच मिनट में ही अगर बहुत ही बड़ा मूव हम लोग को देखने के लिए मिल जाता है किसी भी स्टॉक के अंदर में, तो फिर आप लोग सिंपली उस ट्रेड को इग्नोर भी कर दीजिएगा, क्योंकि traders कहीं पर भी आप लोगों को रिस्क ज्यादा नजर आता है और उसके मुकाबले में रिवॉर्ड कम लगता है, तो फिर उस ट्रेड को इनिशिएट करने से कोई भी मतलब नहीं है, चाहे वो ट्रेड आप लोगों के लिए सक्सेसफुल ही हो जाए। इसके साथ साथ traders अगर आप लोग stock market रिलेटेड न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो फिर चैनल की MEMBERSHIP को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ 89 रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की MEMBERSHIP को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को stock market WhatsApp news group में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से रिलेटेड न्यूज को शेयर करता हूं। तो आज के लिए traders बस इतना ही। I hope आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। धन्यवाद।